हाय, कैसे हैं आप सभी लोग। मेरा नाम है Kartik और आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel plus minus पर। मैं आज आप लोगों के लिए बहुत ही शानदार क्लास लेके आया हूँ, जिसमें हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे मैथ्स के, जो कि हमारे DSSSB Exams जो हाल फिलहाल में हुए थे उन्हीं को हम सॉल्व करेंगे यहाँ पे। ये आपके आने वाले सभी एग्ज़ाम्स, जितने भी 2024 में एग्ज़ाम होने वाले हैं, उन सभी एग्ज़ाम्स के लिए एक बहुत ही बढ़िया सीरीज़ रहने वाली है, जिसमें हम हर एक क्वेश्चन को बहुत डिटेल में जल्दी करने की कोशिश करेंगे, ताकि आप लोगों की भी एक स्पीड भी बने, साथ ही साथ कॉन्सेप्ट भी आप लोगों का समझ में आए। तो उम्मीद करता हूँ कि ये सीरीज़ आप लोगों को पसंद आएगी। चलिए आप लोगों को लेके चलता हूँ सीधा अपने पहले क्वेश्चन पर, और साथ ही बताता हूँ कि ये किस एग्ज़ाम से हमने ये क्वेश्चंस लिए हैं, ताकि आप लोगों को भी अंदाज़ा रहे कि इस एग्ज़ाम के हम पेपर सॉल्व करके जा चुके हैं और एग्ज़ाम में आपको एक कॉन्फिडेंस आएगा। साथ ही साथ मैं आप लोगों को ये कहना चाहूँगा कि आप लोगों की मदद के लिए प्लस माइनस यूट्यूब चैनल हमेशा ऐसी ही वीडियोस लेके आता रहेगा, और आप लोगों को जो साथ है वो भी हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए इस वीडियो पे एक टारगेट बना के रखते हैं कि कम से कम 150 लाइक्स इस वीडियो में मिलेंगे। हम आगे इसी तरीके की वीडियोस आपके लिए लाते रहेंगे। ये जो आपको कमेंट करने के लिए इसलिए नहीं कहूँगा क्योंकि कमेंट करने में टाइम ज़्यादा लगेगा, छोड़िए उस बातों को, सिर्फ लाइक करके ज़रूर बताइएगा कि वीडियो अच्छी है लगी या नहीं। टारगेट अपना 150 लाइक्स का है, 150 लाइक्स अचीव होती ही हम नेक्स्ट वीडियो आप लोगों के लिए अपलोड कर देंगे। चलिए डायरेक्ट लेके चलता हूँ आप लोगों को क्वेश्चंस पर। जैसा कि मैंने आपको बताया कि हम DSSSB के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देख रहे हैं। ये एग्जाम हमने लिया है असिस्टेंट ग्रेड थर्ड, जो कि एग्जाम हुआ था 15 फरवरी 2024 को और सेकंड शिफ्ट में। तो इस शिफ्ट के आज हम क्वेश्चन करने वाले हैं, फटाफट करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि Manish borrow 6000 from a friend and agrees to pay an annual simple interest of 2.5%। देखिए 2.5% का एनुअल रेट है। He plans to repay the loan in 2 years, what will be the total interest he pays in the loan. देखो बहुत बेसिक सवाल है। मान लीजिए 100 रुपये उसने उधार लिए थे, तो एक साल में 2.5% की ब्याज दर से, एक साल में 2.5% की ब्याज दर से वो कितने रुपए देगा? 2.5 रुपए ही देगा। वो कितने रुपए देगा? 2.5 रुपए ही देगा। अगर मैं बात करूंगा 2 साल की, अगर मैं बात करूंगा 2 साल की, तो यहां पे वो कितने रुपए देगा? 5 रुपए देगा। 2 का डबल हो जाएगा। ये ईयर डबल करें मैंने, ठीक है। ये एक साल में 100 रुपए पे 2.5% था, 100 रुपए पे ही 2 साल में 5% हो जाएगा। तो देखिए दो रुपए दो साल वाला कॉन्सेप्ट हो गया, यहाँ पे 2.5% वाला हो गया, पर एक्चुअली में 6000 बोरो करे थे। हमने बोला कि 100 रुपए जब लिए तब तो भाई उसने 5 रुपए दिए। देखिए ध्यान से सुनिएगा कि अगर 100 रुपए लेता 2.5% की ब्याज दर से, 2 साल बाद वो 5 रुपए इंटरेस्ट के रूप में देता। अब वो छह, छह हजार उसने एक्चुअली में लिए थे, तो ये कितना टाइम्स हुआ है? ये 60 टाइम्स हुआ है। तो आप 5 को भी 60 टाइम्स कर देंगे, यानी कि हो जाएगा आपका 300 रुपये। तो 300 रुपये की धनराशि वो ब्याज के रूप में चुकाएगा अपने लोन के साथ।
तो ऑप्शन नंबर थ्री एब्सोल्युटली करेक्ट हो गया। देखिए बहुत इजी क्वेश्चन था, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन था। इस तरीके के क्वेश्चन को आप लोगों को समझ में आना चाहिए। बेसिक जो फंडा होता है आपका कि जो ब्याज दर है, ब्याज दर यानी कि इंटरेस्ट है, इंटरेस्ट होता क्या है एक्चुअली में, क्या होता है, सौ रुपए पर दिया जाने वाला ब्याज तो आपका इंटरेस्ट कहलाता है। सौ रुपए पर दिया जाने वाला ब्याज एक साल में, सौ रुपए पर एक साल में दिया जाने वाला ब्याज क्या होता है, इंटरेस्ट कहलाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, एक डाटा इंटरप्रिटेशन का डीआई का क्वेश्चन है, जिसमें हमें एक टेबल दी गई है और कुछ यहाँ पे गेम्स हैं, कुछ अलग-अलग स्कूल हैं और बोला गया है कि यहाँ पे अलग-अलग स्कूल के अलग-अलग विद्यार्थी अलग-अलग जो गेम खेलते हैं उनकी यहाँ पे सूची दी गई है। The difference between total number of students playing badminton from the all the schools, सारे के सारे स्कूल जैसे ए बी सी डी, तो यहाँ पे बैडमिंटन आप लोग देखोगे तो सबको ऐड करना है, सौ प्लस तीन सौ दस प्लस एक सौ सत्तर प्लस एक सौ अस्सी प्लस दो सौ बीस, इन सभी को ऐड करना है। और total students playing cricket from all the school, और क्रिकेट यानी कि 220, 110, 160, 180, 210, इन सभी को ऐड करके इनका जो डिफरेंस है वो निकालना है। मैं बेसिकली क्या करता हूं, मैं पहले क्रिकेट का ही डिफरेंस देख लूंगा कि भाई बैडमिंटन और क्रिकेट में ए स्कूल है, जो स्कूल ए है उसमें क्या डिफरेंस आ रहा है, 220 में से 100 जाएंगे, 100 का डिफरेंस आ रहा है। ठीक है, बी में क्या है, अब देखिए यहां पे अगर मैंने इसको पॉजिटिव ले लिया है तो अगले वाले को मेरे को नेगेटिव लेना पड़ेगा। क्यों लेना पड़ेगा, क्योंकि 110 छोटा है 310 से, तो 110 में से 310 जाएंगे तो ये हमारा बचेगा 200 का, ये हमारा कितना बचेगा 200 का। 160 में से 170 जाएंगे तो ये कितना बचेगा माइनस टेन, एक सौ अस्सी में से 180 गए जीरो, 210 में से 220 चले गए तो ये हमारा कितने का बचेगा, आ, यहाँ पे छोटी सी मिस्टेक हो गई एक स्टार्टिंग में कि जैसे 220 में से 100 माइनस करे थे तो 100 नहीं बचेगा, 120 माइनस 120 बचेगा, 120। देखिए 220 में से 100 गए 120, अब 210 में से दो सौ दी-, आ, 220 गए तो ये बचेगा आपका माइनस दस। अब देखिए 120 में से 10 माइनस कर दीजिए, 10 माइनस कर दीजिए तो ये क्या बचेगा 100 माइनस 200, 100 में से 200 जाएंगे तो बचेगा 100 जो कि माइनस का बचेगा। हमें डिफरेंस बताना था दोनों के बीच में डिफरेंस कितने का है, तो डिफरेंस है आप लोगों का 100 का। इस कॉन्सेप्ट को अगर आप समझ पाए तो ठीक है, नहीं तो आप बैडमिंटन को अलग जोड़ लीजिए, क्रिकेट को अलग जोड़ लीजिए। मैंने पूरा पूरा अलग जोड़ने की बजाय, क्योंकि हमें एंड में माइनस ही करना था, डिफरेंस ही निकालना था, तो हमने क्या करा कि पहले जो बड़ा है उसमें से घटा लीजिए, उसके बाद आप लोग डिफरेंस चेक करते रहिए। अब 220 में से 100 गए तो हमारा 120 बचा था, 110 में से 310 तो 200 गए बचा था। तो इस तरीके से हमने डिफरेंस पहले चेक कर लिया बिना ऐड करे। तो हमारे पास टोटल डिफरेंस कितना आया 100, यानी कि ऑप्शन नंबर 2 हमारा करेक्ट हो गया।
Third question, if the average of 34% of a A and 45% of a B is equal to 3/5 of the difference of A and B, find B as percentage of A. देखिए बहुत इजी क्वेश्चन है, बट यहाँ पे कैलकुलेशन आप लोगों को दे दिए, कुछ जो परसेंटेज वैल्यू दे दीजिए वो आराम से कटने वाली नहीं है। देखिए क्या, क्या है, 34% ऑफ ए यानी कि 34 अपॉन में 100 मल्टीप्लाइड बाय ए एंड 45% ऑफ बी, तो इसका ऐड करेंगे 45 अपॉन में 100 मल्टीप्लाइड बाय, इनका एवरेज निकालना है। एवरेज का मतलब दोनों को ऐड करके हम डिवाइड बाय 2 करेंगे। ये ऐड इसीलिए करा क्योंकि एवरेज हमें क्या होता है, दोनों का sum divided by number of units, तो दो हैं। अब ये किसके बराबर है, is equals to the 3/5 of the difference between A and B, 3/5 three by five upon difference किसका, ए और बी का, 3/5 to the difference between A and B. Find B as a percentage of A. तो पहले इसको देखेंगे तो यहाँ पे 100 100 है ही, तो ये कितना हो जाएगा 34a plus 45b upon में 100 था तो ये 2 नीचे 2 था तो 200 हो जाएगा। ये हो जाएगा आपका three by five A minus B. 5 से काट दीजिए इसे, ये आपका 40 पे कट जाएगा, ये आपका हो जाएगा 34a plus 45b is equals to 120a minus 120b। Clear है? अब 120b को आप दूसरी साइड ले जाइए, यहाँ पे आपका 45b इंतजार कर रहा था, तो ये हो जाएगा आपका 165b is equals to 34a को आप इधर लेके आएंगे तो ये आप लोगों का कितना हो जाएगा, ये आपका बचेगा 6 और ये बचेगा आपका 8, छी 11 8 जी, 86a। ये आपका क्या हो जाएगा 86a। तो b की वैल्यू क्या हो गई, b की वैल्यू हो गई 86 अपॉन में 165a। B की वैल्यू जो निकल के आई है ना, वो निकल के आई है आपकी 86 अपॉन में 165a। अब ध्यान दीजिए एक बात, जो हमसे क्वेश्चन पूछा गया है, find B as a percentage of A, B को ए के परसेंटेज के रूप में निकालना है, तो ए के वैल्यू के रूप में तो हम वैसे ही निकाल चुके हैं, अब बस परसेंटेज के रूप में निकालना है, तो परसेंटेज क्या हो जाएगी 86 अपॉन में 165 मल्टीप्लाइड बाय 100। अब ए के रूप में यानी कि percentage of A, of A की तो वैल्यू हमें पता ही है 86 अपॉन 165, परसेंटेज निकालना है तो मल्टीप्लाइड बाय 100 कर देंगे, तो ये आप लोगों का मल्टीप्लाइड बाय 100 करा। अब आप इसे आगे काट लीजिएगा, 5 से काटेंगे तो ये जाएगा कितना 3 पर, और फिर से 3 पर जाएगा, ये चला जाएगा आपका 20 पर चला जाएगा। आगे कुछ कट रहा है तो नहीं कट रहा है, आगे आप इसको पूरा पूरा आप, अ, डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा 12 और एक सौ बहत्तर जीरो, थर्टी थ्री अब ये पाँच से काटिए, पाँच से कितने पे जाएगा ये? आ, मतलब तीन तैतीस से ही डायरेक्ट काटेंगे तो हमारा पाँच पे जाएगा, पाँच पे हो जाएगा वन सिक्सटी फाइव, ये पाँच पे जाएगा तो वन सिक्सटी फाइव और लगभग लगभग आपका पाँच से ऊपर जाएगा। अब आप ऑप्शन पे आ जाइए, ठीक है। सिक्सटी एट वाला रिजेक्ट हो गया, फोर्टी वाला रिजेक्ट हो गया, ट्वेंटी फाइव वाला रिजेक्ट हो गया। आप पूरा ना सॉल्व करके भी ऑप्शन से जाएंगे तो आपका फिफ्टी टू पॉइंट वन टू के आसपास ही आपको मिल रहा है एक ऑप्शन जिसमें पचास से ऊपर है, बट और कोई ऐसा ऑप्शन हमें नहीं दिख रहा जिसमें पचास के बाद दिखा रहा हो। आप फिर भी अगर इसमें आप पूरा कैलकुलेशन करने की कोशिश करेंगे तो ये एग्जैक्ट इसी पे ही जाएगा fifty two point one two percent पे। तो अपना बी ए के वैल्यू के रूप में कितना आया है fifty two point one two percent. तो देखो ऑप्शन मेथड भी हमने लगाया, एलिमिनेशन भी करा, जस्ट थोड़ा इनिशियल हमने कैलकुलेशन करी और ऑप्शन देखा तो हम आगे बढ़ सकेंगे। Question number four, if 140 is subtracted from a number it reduces to its thirty percent. देखो एक नंबर था ए, इसमें से एक सौ चालीस को हम माइनस कर देते हैं तो ये तीस परसेंट पे रिड्यूस हो जाता है। मतलब का क्या हुआ कि ये किसके बराबर हो गया, तीस percent, thirty upon hundred multiplied by A, अपने आप का तीस परसेंट हो जाता है ये। रिड्यूसेस टू इट्स, अगर यहां पे लिखा होता रिड्यूसेस, रिड्यूसेस बाय, अगर टू की जगह लिखा होता बाय तो क्या होता, अब तीस परसेंट की कमी आती और एक्चुअली में हो जाता है सत्तर परसेंट का। अब क्या लिखा है टू इट्स, ये कम होते होते तीस परसेंट का हो गया है। कितना हो गया है, तीस परसेंट का हो, कम हो गया है, ठीक है। तो ये बात भी क्लियर आ गई, टू इट्स और बाय में क्या फर्क होता है वो आप लोगों को समझ में आ गया। ये बाकी अब क्वेश्चन बहुत इजी बच गया है, अब आगे कुछ करना नहीं है, हमें सिर्फ कैलकुलेट करना है। तो ये कितना हो गया three by ten A, ten को इधर ले जाइए, यानी कि ten A is equals to one four zero double zero is equals to three A, इधर आ जाएगा तो ये हो जाएगा seven A is equals to चौदह सौ, ए की वैल्यू आ जाएगी आपकी दो सौ, ए की वैल्यू आ गई दो सौ। अब हमें निकालना है what is forty two percent of the number. अब देखो फिर से फोर्टी टू परसेंट किसका निकालना है नंबर, नंबर कितना आया दो सौ, तो फोर्टी टू परसेंट ऑफ ए किसके बराबर होगा भाई, फोर्टी टू अपॉन में hundred multiplied by two hundred, double zero cancel out, ये हो जाएगा आपका eighty four. Forty two percent of two hundred is eighty four. ये बहुत इजी कैलकुलेशन है, आप डायरेक्ट इसको फोर्टी टू अपॉन हंड्रेड से कर सकते थे। और स्पीड अप करना है तो जैसे ही आपने यहाँ पे दो सौ में डबल जीरो दिखे और परसेंटेज वैल्यू निकालनी है तो परसेंटेज वैल्यू हमेशा डबल जीरो से कैंसिल आउट हो जाती है। आगे बढ़े, question number five, there are just two ways in which four may be expressed as a sum of two different positive numbers. इस क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा, ये बहुत बेसिक क्वेश्चन है, पर इस तरीके के क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछे नहीं गए हैं आज तक। ये अपने आप में एक नया क्वेश्चन बनाने की कोशिश करिए। देखो मेरे को क्या लगता है ना, जो DSSSB का जब एग्जाम सेट होता है तो अभी तक क्या होता था, DSSSB ऐसे बताता था कि हमें जो एग्जाम लेवल रखना है वो टेंथ लेवल रखना है या ट्वेल्थ लेवल रखना है, ठीक है। तो इस तरीके से एग्जाम सेट होते हैं। तो DSSSB का जो पेपर सेट होता है ना, तो बहुत सारे क्वेश्चन मैंने इस तरीके के देखे हैं कि ये जो डायरेक्ट टेंथ लेवल के जो क्वेश्चंस आपके डिस्क्रिप्टिव बेस्ड क्वेश्चन होते थे ना, कि भाई बहुत लंबे लंबे पेपर सॉल्व हो रहे हैं और जिसमें स्टेप्स के मार्क्स भी मिलते थे, तो उस तरीके के क्वेश्चंस को ये उठा के एमसीक्यू के फॉर्मेट में बदल देते हैं और फिर उसी तरीके से कैलकुलेटिव बहुत लंबे हो जाते हैं और उतना ही फिर आप लोगों को करने में दिक्कत आती है और ऐसा लगता है कि भाई पेपर टफ हो रहा है, पर एक्चुअली में वो पेपर अपने हिसाब से वो बहुत ईजी बना रहे होते हैं, टेंथ लेवल का बना रहे होते हैं, बट वो ये भूल जाते हैं कि भाई जितना टाइम उसको सॉल्व करने में लग रहा है ना वो उसे टफ बना रहा है। पर खैर यहाँ पे उतना टाइम नहीं लगेगा, कोई ऐसा एक क्वेश्चन आएगा जिसमें टाइम लगेगा तो मैं आगे डिस्कस करूंगा। इस क्वेश्चन को देखोगे तो बहुत इजी लगेगा। चार को इस तरीके से एक्सप्रेस करा जा सकता है कि भाई चार को बेसिकली दो प्लस दो के रूप में एक्सप्रेस कर सकते हैं और तीन प्लस एक के रूप में एक्सप्रेस कर सकते हैं, और एक और है चार प्लस जीरो, पर इसको इस रूप में नहीं करेंगे क्योंकि हमें बोला है नॉन जीरो, ठीक है, नॉन जीरो। ये बात क्लियर है, ये तो बच्चा बच्चा जानते हैं कि चार इस तरीके से लिखा जा सकता है। अब हमसे पूछा गया है in how many ways nine can be expressed, इसी तरीके से नौ कितने रूप में एक्सप्रेस करा जा सकता है। देखो भाई नौ को कैसे लिख सकते हैं, नाइन प्लस जीरो वो तो रिजेक्ट करना है, इसका मतलब जीरो नहीं होना चाहिए, तो eight plus one, seven plus two, five plus six plus three होना चाहिए यहाँ पे, yes six plus three, five plus four, five plus four, और उसके बाद क्या होगा फोर प्लस फाइव। ये रिपीट हो गया, ये रिपीट हो गया। कैसे रिपीट हो गया, देखो फाइव प्लस फोर और फोर प्लस फाइव एक ही बात है, इधर से पकड़ो इधर से पकड़ो एक ही चीज है, पकड़े कहानी जाने हैं। तो इसीलिए ये चार तरीके से हम नौ को रिप्रेजेंट कर सकते हैं sum of two positive integers के रूप में। तो क्या क्या है, eight plus one, seven plus two, six plus three, five plus four. तो बहुत बेसिक क्वेश्चन था, इस तरीके से आपका आंसर यहाँ पे ऑप्शन नंबर फोर, फोर क्लियर हो गया क्योंकि हम चार तरीके से इसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। Alright, let's move forward.
ये क्वेश्चन है हमारा स्कीम जिसमें L I C, N P S, E L S S में इन्वेस्ट करा है। स्नेहा ने और नेहा ने अलग अलग अमाउंट इन्वेस्ट करी हुई है, इसका डेटा हमें गिवन है। The investment of Sneha in E L S S and N P S together is what percent more और less than Neha in N P S and L I C. देखिए अगर हम स्नेहा की बात करें तो स्नेहा ने ई एल एस एस और एन पी एस, स्नेहा ने ई एल एस एस और एन पी एस में कितना इन्वेस्ट करा है, पच्चीस हजार पाँच सौ और चालीस बीस हजार, तो ये हो जाएगा पैंतालीस हजार पाँच सौ टोटल इन्वेस्टमेंट स्नेहा की। अगर हम नेहा की बात करेंगे इसी तरीके से तो नेहा की किसमें, एन पी एस और एल आई सी में, एन पी एस और एल आई सी में बीस हजार और चौदह हजार पाँच सौ, यानी कि चौंतीस हजार पाँच सौ, चौंतीस हजार पाँच सौ। अब हमसे पूछा क्या गया है कि स्नेहा की इन्वेस्टमेंट नेहा से कितनी ज्यादा या कम है। ये तो ज्यादा दिख रही है, तो कितनी ज्यादा है भाई, जीरो जीरो पांच से जीरो नौ, ठीक है, आ, नहीं सॉरी ग्यारह, तो ये कितनी ज्यादा है, ग्यारह हजार ज्यादा है, ग्यारह हजार ज्यादा है ना, तो ग्यारह हजार ज्यादा है। अब यहाँ पे पूछना है कि परसेंटेज में बताना है, परसेंटेज में बताना है हमें। चलिए तो परसेंटेज में भी बता देंगे। तो ग्यारह हजार ज्यादा है किसके कंपैरिजन में, नेहा के कंपैरिजन में, नेहा के कंपैरिजन में, तो डिवाइडेड बाय आएगा चौंतीस हजार पाँच सौ, मल्टीप्लाइड बाय आएगा हंड्रेड, तो डबल जीरो से डबल जीरो काट दीजिए और थ्री फोर फाइव को डिवाइड करिए आप, ग्यारह ग्यारह हजार को डिवाइड करेंगे तीन सौ पैंतालीस से, तो उतना परसेंट ये ज़्यादा होगा। अब एक बात ध्यान रखो, छोटी सी आपकी कैलकुलेशन है, अगर आप स्पीड से करना चाहेंगे तो करिएगा, पर एक बात ध्यान रखो, अगर मैं मान लो इसको चार से मल्टीप्लाई करूँ तो पैंतालीस छोड़ो, अभी तेरह तीन की चार से मल्टीप्लाई करूंगा तो क्या आएगा बारह, तो ये तो ऑलरेडी ज़्यादा हो जाएगा। इसका मतलब मुझे इससे एक छोटे पे ही जाना पड़ेगा। एक छोटे पे गए तो आपने चेक करा, ये हो जाएगा पंद्रह और बारह तेरह और तीन तीन नौ और एक दस हजार पैंतीस पे जा रहा है, तो इसका मतलब ये कुछ आपकी तीन पे वैल्यू जाएगी। अब ऑप्शन पे आके चेक कर लो एक बार, फोर्टी वन नहीं भाई, thirty seven point five six अभी थ्री पे है, चेक जा सकता है, twenty nine point five five नहीं। अब देखो यहाँ पे एक हजार पैंतीस था और ये ग्यारह हजार था, मान लो ये ग्यारह सौ था और ये एक हजार पैंतीस था, तो ग्यारह सौ और एक हजार पैंतीस में बहुत कम का डिफरेंस है, यानी कि ये थ्री के बहुत आगे नहीं जाएगा, थर्टीज में बहुत आगे नहीं जाएगा, थर्टी सेवन पे जाएगा तो ये बहुत बड़ी वैल्यू हो जाएगी अपने आप में ही, थर्टी वन के अराउंड ही रहना चाहिए इसे, ठीक है, क्योंकि अगर हम एक हज़ार पैंतीस, ग्यारह सौ से एक हज़ार पैंतीस को अगर डिवाइड करेंगे तो हमारे, सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमारे पास कितने बचेंगे, सिक्सटी फाइव, ठीक है, 65, इसका तो डबल भी ज़्यादा ही हो रहा है, 345 का तो डबल भी ज़्यादा ही हो रहा है, ठीक है। तो ये 31.88 पर ही जाएगा, 37.56 आपका कम हो जाएगा। तो ये जो बात मैं आपको बता रहा हूँ ना, ये आपकी कॉन्सेप्ट बिल्ड इसलिए करवा रहा हूँ ताकि आप लोगों को बहुत ज़्यादा कैलकुलेशन वहाँ पे एग्जाम में ना करनी पड़े। इस तरीके से अगर हम आप इसको लेके बैठेंगे कि 11,000 को हम डिवाइड करने बैठे हैं 345 से, तो आप लोगों को थोड़ी अप्रोक्सीमेशन आनी चाहिए। अप्रोक्सीमेशन कैसे आएगी? ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करके। अभी मैं जो आपको बात बोल रहा हूँ ये आप बात सुनोगे, ये आप समझोगे कि हाँ इसको इस तरीके से हम अप्लाई कर सकते हैं, और अपने कॉन्सेप्ट बना के अप्रोक्सीमेशन को अप्लाई करोगे तब आपकी कैलकुलेशन स्पीड अप हो जाएगी। क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे पूछते हैं कि भाई कॉन्सेप्ट तो समझ में आ गया, स्पीड कैसे बढ़ाएं, टाइम बहुत लग रहा है। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। Question number 7, cost of type 1 of rice is 18 पर केजी और दूसरे टाइप का राइस 24 पर केजी। देखिए एक पहला जो किस्म का चावल है, पहले टाइप का जो चावल है वो 18 रुपये का है, दूसरे टाइप का जो चावल है वो आपका 24 रुपये का है, और इनकी दोनों को मिक्स कर दिया गया है। यहाँ से पहले टाइप का चावल ले लिया गया और यहाँ से दूसरे टाइप का चावल, और इन दोनों ही बर्तन में से एक नया बर्तन बनाया गया जिसमें मिक्स कर दिया गया इन्हें, और वो किस रेशो में मिक्स करा गया है, थ्री रेशो फोर में मिक्स करा गया है। हमसे यहाँ पे कॉस्ट पूछी गई है, तो कॉस्ट जो थी वो x आगे जाती है, तो ये हो जाता है आपका 24 माइनस एक्स अपॉन में x minus eighteen is equals to three upon में 4। ये हमने एलिगेशन लगा दिया है। तो यहाँ पे हमने देखा, अब कुछ नहीं करना, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दीजिए, ये हो जाएगा आपका, अ, 96 minus four x is equals to three x minus fifty four. Seven x हो जाएगा, फोर एक्स इधर आ जाएगा तो ये हो जाएगा सेवन एक्स, सेवन एक्स किसके बराबर हो जाएगा, 150 के बराबर हो जाएगा। सेवन एक्स किसके बराबर हो जाएगा आपका, 150 के बराबर हो जाएगा। तो यानी कि x की वैल्यू 150 अपॉन में 7 हो जाएगी। X की वैल्यू क्या हो जाएगी, 150 अपॉन में 7। अब फिर से आप देख लो कि ये इस तरीके की डिवीजन आप लोगों को कैसे करने हैं। ये कितने पे जाएगा, 2 पे जाएगा, 14 10, और फिर 1 पे जाएगा, कितना बचा 3, और फिर 4 पे जाएगा 28, और फिर, फिर 3 पे जाएगा। तो 21.43 का ये x की वैल्यू आ गई। तो ये जो मिक्स करके आपका जो आंसर आया है वो है 21.43। आंसर क्या आया है, 21.43। चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 8 पर। A woman A women's wage was reduced by 24%, 24% की कमी आ गई वुमेन्स वेज में। Again the reduced wage was increased by 24%, find her loss in terms of percentage. तो हमने क्या करा, पहले 100 रुपये माना, 100 रुपये में उसकी 24% की कमी आ गई, तो कितना हो गया, 76 रुपये हो गई। अब इस 76 में उसकी 24% की वृद्धि हो गई। अब कितनी वृद्धि हो गई, 24% की उसकी इंक्रीमेंट हो गई। तो 24% किसका, 76 का, तो 24 अपॉन में 100 मल्टीप्लाइड बाय 76। 4 से आप इसे काट दीजिए, 4 से काटेंगे तो ये जाएगा 6 पर और ये चला जाएगा आपका 25 पर। आप इसे कैलकुलेट करेंगे तो ये लगभग लगभग आपका चला जाएगा 3.04 पर, ये आपका जाएगा 3.04 पर। आ, किसको, ये 76 को काटा मैंने 25 से, 25 को सेवेंटी, अ, 76 को 25 से काटा 3.04 पर। अब बचा हमारे पास क्या, एक सेकंड दीजिए, आप लोगों को दिख नहीं रहा होगा। हमारे पास यहाँ से बच गया 3.04 मल्टीप्लाइड बाय 6, तो ये हो जाएगा आपका 24.18, 18.24। अब ये रिडक-, अ, इंक्रीमेंट आया है तो 76 प्लस में 18.24, ये कितना हो गया 24 14 और आठ, 94.24, 94.24 फाइनल उसकी क्या हो गई है, सैलरी हो गई है। पहले कितनी थी, 100 थी, 100 में रिडक्शन आया 24% का तो 76 हो गई, 76 में इंक्रीमेंट हुआ 24% का तो कितनी हो गई, 94.24। अब यहां से 100 से 94 के बीच में कितनी की कमी आई है, ये आई है आपकी कमी 5.76 की, 5.76 की कमी आई है। ये कितनी कमी आई है, 5.76 की। अगर 100 रुपए पे 5.76 पैसे की कमी आती है तो परसेंटेज वैल्यू क्या होती है, वो 5.76% की कमी आ गई उसकी सैलरी में। चलिए next question, find the value of a when it is given that a and b are two positive integers. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, पॉजिटिव भी होने चाहिए और इंटीजर्स भी होने चाहिए, such that a square minus b square is 48, a square minus b square is equals to 48। तो ये आपकी वैल्यू हो गई है a minus b, a plus b, a minus b, किसके बराबर, 48 के बराबर। देखिए इस क्वेश्चन को मैं आप लोगों को होमवर्क देना चाहता हूं ताकि आप लोग नेक्स्ट क्लास से पहले इस क्वेश्चन को सॉल्व करके रखें। अगर क्वेश्चन को सॉल्व करने में आप लोगों को कोई डाउट आएगा तो प्लीज कमेंट करके आप लोग बताना।
नहीं डाउट आएगा तो सही है, सभी अपना आंसर भी मेंशन कर देना कि क्या आंसर था। हम नेक्स्ट क्लास में इसे जरूर देखेंगे कि भाई इस तरीके के क्वेश्चंस को हमें कैसे अटेम्प्ट करना चाहिए। मैंने आप लोगों को हिंट दे दिया है कि इस तरीके के क्वेश्चन को आप लोगों को ऐसे एक्सपेंड कर लीजिए। अब यहाँ पे आप 48 के फैक्टर बनाइए, जैसे कि 48 multiplied by 1, 24 multiplied by 2 and carry on. वहां पे देखिए कि भाई a plus B की वैल्यू 48 हो सकती है, a minus B की वैल्यू 1 हो सकती है, तो यहाँ से a की वैल्यू क्या आएगी और b की वैल्यू क्या आएगी। जनरली ऐसी तरीके के जो क्वेश्चन होते हैं ना, इस तरीके के क्वेश्चन, उन क्वेश्चंस में ये वाली जो वैल्यू होती है वो प्राइम नंबर गिवन होती है। तो उसमें प्राइम नंबर अगर गिवन होती है तो हम डायरेक्टली क्या मान लेते हैं कि भाई a plus B वो नंबर हो जाता है और a minus B वो 1 हो जाता है, उससे ईजी हो जाता है सॉल्व करना। बट यहाँ पे प्राइम नंबर नहीं है, इसके फैक्टर बनेंगे, फैक्टर अलग अलग बनेंगे, अलग अलग फैक्टर को आप लोगों को यहाँ पे पुट करके देखना होगा और उससे ए की वैल्यू निकालनी होगी। एक चीज और ध्यान में रखनी होगी, आपको ऑप्शंस भी चेक करने होंगे, क्या वो आपका जो आंसर निकला है वो ऑप्शन में गिवन है या नहीं है। अगर नहीं है तो इग्नोर करिए, अगला क्वेश्चन, अगला पॉइंट जो अगला वैल्यू निकल सकती है उसे निकालिए और यहाँ पे ऑप्शंस को चेक करिए। ये क्वेश्चन मैं आप लोगों को होमवर्क के लिए दे रहा हूँ ताकि आप लोग भी एक डेडिकेशन के साथ साथ आप लोग लगे रहें कि हाँ ये होमवर्क हमें सॉल्व करना है अगली क्लास में, फिर हमें देखना है कि हमारा सही हुआ या नहीं हुआ। तो इस तरीके से थोड़ा इंटरेक्टिव अपनी क्लास बनेगी। ये क्लास, ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए होमवर्क। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सिंप्लीफाई करना है। सिंप्लीफिकेशन में बहुत ईजी है, ज़्यादा दिक्कतें करनी नहीं है। पहले मल्टीप्लाई कर लीजिए कि यहाँ पे कितना हो जाएगा, double zero twelve two five two double zero minus seven two zero plus one eight zero zero, ये कितना हो जाएगा ज़ीरो आठ और ये ग्यारह ग्यारह चार चौबीस, ठीक है, प्लस में अट्ठारह सौ, अट्ठारह सौ, ज़ीरो एट टू, आठ आ गया, आठ चार बारह, बारह और पाँच और छः, टू सिक्स टू एट। यहाँ पे हमेशा से ये था ही, divided by ten divided by ten divided by ten, तो ये आ जाएगा आपका टू सिक्स टू एट। बहुत इजी था सिंप्लीफिकेशन, बहुत ज़्यादा कुछ करना नहीं था। ऑप्शन नंबर थ्री आप लोगों का सही हो गया। तो दोस्तों इस तरीके के सारे क्वेश्चन, जितने भी क्वेश्चन आप लोगों के बनते हैं वो हमने आज सॉल्व करे। अ, अगली क्लास में फिर हम आगे के दस क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। मैं यही आप लोगों से कहना चाहूँगा कि क्लास को डेली देखिए, क्लास के साथ साथ आप प्रैक्टिस करिए। इन क्वेश्चंस की अगर आप लोगों को पीडीएफ चाहिए तो आप लोग टेलीग्राम ग्रुप है उसे ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम ग्रुप में आप लोगों को पीडीएफ डेली प्रोवाइड करी जाएगी हर क्लास के बाद, और हर क्लास के साथ साथ आप लोग ये आप क्वेश्चन सॉल्व जरूर करते रहिएगा। फिर मुलाकात होगी आपसे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। बाय बाय, टेक केयर, नमस्ते।